मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो उस WhatsApp नंबर पर मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिंगर्स काफी थिक नजर आ रही हैं और फिंगर्स यहाँ पर शॉर्ट लेंथ में है। और अगर इनकी पर्टिकुलर फिंगर्स की लेंथ की बात की जाए तो सूर्य फिंगर की लंबाई यहाँ पर काफी अच्छी नजर आ रही है। आप देख सकते हैं यह सूर्य फिंगर है और ये फिंगर बृहस्पति फिंगर से ज्यादा लेंथ में है। आप यहाँ पर देखोगे तो आपको नजर आएगा कि इस फिंगर की जो लंबाई है वो काफी ज्यादा है। इस तरह की लंबी सूर्य फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव का एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल रहेगा। ऐसे व्यक्ति क्रिएटिव माइंडेड होते हैं और लाइफ में अपनी क्रिएटिविटी की वजह से काफी अच्छी सक्सेस पाने में भी कामयाब रहते हैं। और इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को एडवेंचरस नेचर का यानी कि रिस्क टेकर भी बनाता है। ऐसे नेटिव कई बार जल्दबाजी में भी डिसीजंस ले बैठते हैं और जल्दबाजी में डिसीजन लेने की वजह से लॉस का सामना भी इनको करना पड़ सकता है। ओवरऑल रिस्क टेकर होने की वजह से अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स भी कई बार ऐसी जगहों पर कर देते हैं जहां पर लॉस के चांसेस भी रहते हैं, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसी चीजों की तरफ भी इनका रुझान रह सकता है। ओवरऑल इस फिंगर का लंबाई में होना एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल देने में भी नेटिव की हेल्प करता है। शनि फिंगर की अगर हम बात करें तो आप यहां पर देखेंगे शनि फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट नजर आ रही है, काफी अच्छी लेंथ में शनि फिंगर और इवन थिकनेस आप यहां पर चेक कर सकते हैं, फिंगर्स की थिकनेस काफी थिक फिंगर्स हैं। सभी फिंगर्स का थिक होना इंडिकेट करता है काफी अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना को। और शनि फिंगर का अच्छी लेंथ में होना इंडिकेट करता है कि ऐसा नेटिव काफी हार्ड वर्किंग नेचर का रहेगा, अपनी मेहनत के बलबूते पर लाइफ में काफी अच्छी सक्सेस पाने में भी कामयाब रहेगा। और अगर हम बात करें इनकी इंडेक्स फिंगर की तो यहाँ पर यह फिंगर थोड़ी सी शॉर्ट नजर आ रही है। अगर हम कंपेयर करते हैं इनकी सूर्य फिंगर से तो यहाँ पर यह फिंगर थोड़ी सी शॉर्ट, जिसकी वजह से कई बार नेटिव को प्रवास करना पड़ता है, अपनी फैमिली से दूर भी रहना पड़ता है। ऐसे नेटिव कई बार अपनी स्टडीज के लिए या अपनी जॉब के लिए घर से दूर किसी दूसरे स्थान पर जाकर रहने लगते हैं। इस चीज की संभावनाएं भी बढ़ जाती हैं और फॉरेन ट्रैवल करने का मौका भी ऐसे नेटिव को मिलता है जिनकी यह फिंगर थोड़ी सी शॉर्ट हो, लेकिन साथ ही साथ लीडरशिप क्वालिटीज में थोड़ी सी कमी रहने की संभावनाएं भी बढ़ जाती हैं।
बात करते हैं कि मरकरी फिंगर की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मरकरी फिंगर यहाँ पर लेंथ में सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज के करीब पहुँचती हुई थोड़ी सी लो सेट होती हुई मरकरी फिंगर नजर आ रही है, जिसकी वजह से थोड़ी सी शाई नेचर जरूर रहेगी। लेकिन इस फिंगर की लंबाई में कोई कमी नहीं है। अगर इस फिंगर की लेंथ को हम चेक करते हैं तो काफी अच्छी लेंथ में है मरकरी फिंगर, जिसकी वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स, कैलकुलेशंस करने की क्षमता और बिजनेस एक्यूमेन, ये सभी चीजें ऐसे नेटिव की बेहतर रहती हैं। फिंगर्स के बीच में यहाँ पर बिल्कुल भी गैप्स नजर नहीं आ रहे। आप देखोगे ये लोअर फैलेंजेस हैं, यहाँ पर बिल्कुल आपस में सटे हुए नजर आ रहे हैं, बिल्कुल भी गैप्स नहीं है, जिसकी वजह से ऐसे नेटिव की मनी मैनेजमेंट अच्छी रहती है। ऐसे व्यक्ति धन की अहमियत को समझते हैं, धन को किस तरह से इन्वेस्ट करना है, खर्च करना है, इन सभी चीजों को भली भांति जानते हैं। इस वजह से लाइफ में काफी अच्छा धन अकमुलेट करने में भी कामयाब रहते हैं। आगे बात करते हैं फिंगर्स पे बनी खड़ी रेखाओं की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐसी छोटी-छोटी खड़ी रेखाएँ भी आपको नजर आ रही होंगी इनकी लोअर फैलेंजेस के ऊपर। इस तरह की रेखाओं का होना काफी पॉजिटिव माना जाता है। ऐसी रेखाएँ होने से ऐसे व्यक्ति काफी ज्यादा मिलनसार स्वभाव के होते हैं और दूसरों के साथ बहुत ही अच्छे से, बहुत ही तहजीब से पेश आने वाली नेचर इनकी रहती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा यहाँ पर बनकर सामने आ रही है, जिसमें इनका मरकरी माउंट आप देख सकते हैं कंप्लीटली लो सेट हो रहा है, जबकि और, अ, इनका जो बृहस्पति माउंट है वो हल्का सा लो सेट तो है लेकिन काफी उभरा हुआ भी है। मरकरी माउंट का लो सेट होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की नेचर थोड़ी सी शाई रहेगी। ये माउंट अगर नीचे से शुरू हो रहा हो तो ऐसे व्यक्ति थोड़े से शर्मीले स्वभाव के हो सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ इस माउंट की प्रोमिनेंस हम इसके इस आकार से चेक करते हैं। आप देख सकते हैं उभरा हुआ ये माउंट आपको नजर आएगा, ऊपर की तरफ उठा हुआ माउंट नेटिव के बिजनेस एक्यूमेन को स्ट्रॉन्ग करता है और इस माउंट के ऊपर खड़ी रेखाओं का होना और भी ज्यादा अच्छा माना जाता है। यही वो माउंट है जहां पर जितनी ज्यादा खड़ी रेखाएं हो उतना स्ट्रॉन्ग बिजनेस सेंस व्यक्ति का रहता है। तो यहाँ पर ये क्वालिटीज इनके भीतर नेचुरली रहेंगी। और अगर हम बात करें इनके सूर्य माउंट की, तो ये एरिया आपको अंदर की तरफ दबता हुआ नजर आएगा। सूर्य माउंट का दबना नेटिव को मिलने वाले यश में कमी लाता है। ऐसे व्यक्ति दूसरों की कितनी भी मदद कर लें, कितनी भी हेल्प कर लें, बदले में यश नहीं मिल पाता जब ये माउंट दब रहा हो। तो ओवरऑल सूर्य थोड़ा सा यहाँ पर माउंट वीक हो रहा है, क्योंकि जो सूर्य रेखा है वो भी बहुत ज्यादा लंबाई में नहीं है, कुछ इस साइज की सूर्य रेखा नजर आ रही है। सूर्य रेखा तब अच्छी मानी जाती है जब ये बहुत अच्छी लेंथ में हो, जैसे कुछ इस तरह की लंबी सूर्य रेखा किसी व्यक्ति के हाथ में हो तो ऐसे व्यक्ति को बहुत अच्छा फेम छोटी एज से ही मिल जाता है। लेकिन यहाँ पर जो नेम एंड फेम है वो सिक्सटीज की एज के बाद मिलने की संभावनाएं रहेंगी, क्योंकि यहाँ पर ये जो रेखा है ये हार्ट लाइन के ऊपर से ही शुरू होती हुई नजर आ रही है।
अब बात करते हैं इनके शनि की। यह जो एरिया है शनि माउंट का, सूर्य माउंट की भांति हल्का सा दबता हुआ, लेकिन साथ साथ यहाँ पर कुछ रेखाओं से एक फिश जैसी आकृति भी आपको बनती हुई नजर आएगी। इस तरह की आकृति यहाँ पर बनती हुई, इस तरह का चिन्ह अगर शनि माउंट पर बनता है तो ऐसे नेटिव को ऑकल्ट साइंसेस में काफी ज्यादा रुचि रहती है। ऐसे नेटिव मिस्ट्री, एस्ट्रोलॉजी या ऐसी बहुत सारी और विद्याएं हैं उनमें रुचि ले सकते हैं और उनको सीखने की कोशिश भी करते हैं और काफी अच्छी सिक्स सेंस भी ऐसे नेटिव की रहती है। ओवरऑल शनि माउंट का दबना नेटिव को मेहनत करवाता है। तो यहाँ पर आप देखोगे शनि माउंट दब रहा है और शनि रेखा भी यहाँ पर थोड़ा सा गैप शो कर रही है। यहाँ पर आपको नजर आएगा कुछ इस तरह से इनकी शनि रेखा में हल्का सा गैप इस एरिया में, जो लगभग 35 से लेकर 38 के बीच की एज में थोड़े से फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स इनको दे सकता है। लेकिन अगर हम देखें उसके आगे की रेखा काफी अच्छी है और ये रेखाएं आपको कुछ इस रेखा को काटती हुई भी नजर आएंगी। इस तरह की रेखाओं को हम स्ट्रेस लाइंस कहते हैं। अगर भाग्य रेखा यानी फेट लाइन को स्ट्रेस लाइंस काट रही हो तो नेटिव को लाइफ में कुछ अप्स एंड डाउन्स का सामना भी करना पड़ सकता है। लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो यह रेखा कंप्लीट होकर शनि माउंट के ऊपर तक पहुंच रही है, जिस वजह से बेशक कुछ अप्स एंड डाउन्स तो रहेंगे, लेकिन उसके बावजूद काफी अच्छी तरक्की कर पाने में भी ये कामयाब रहने वाले हैं। अब बात करते हैं इनके गुरु माउंट की। तो आप देख सकते हैं बृहस्पति माउंट का जो एरिया है काफी उभरा हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर स्ट्रांग हो, प्रोमिनेंट हो, उभरा हुआ हो तो नेटिव की नॉलेज बहुत अच्छी रहती है। यहाँ पर एक चीज और अच्छी नजर आ रही है, एक आपको रेखा नजर आएगी इस एरिया से ऊपर की तरफ उठती हुई। इस तरह की रेखा को हम प्रोग्रेस लाइन कहते हैं। बृहस्पति माउंट के ऊपर ऐसी रेखा का होना दर्शाता है कि ऐसे नेटिव की नॉलेज अच्छी होगी और नॉलेज के बल बलबूते पर ऐसे व्यक्ति लाइफ में अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब रहते हैं। और आप देख सकते हैं ओवरऑल इनका बृहस्पति माउंट काफी प्रोमिनेंट है। साथ ही साथ यहाँ पर कुछ आड़ी रेखाएं भी आपको नजर आ रही होंगी। ऐसी रेखाओं को हम लाइंस ऑफ सिंपैथी कहते हैं। ऐसी रेखाएं होने के व्यक्ति काफी ज्यादा सिंपैथेटिक नेचर का होता है और दूसरों की मदद करने वाला होता है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर बुद्धास आई का चिन्ह हल्का सा खुला हुआ नजर आ रहा है। यहाँ से एक एरिया इस माउंट इस चिन्ह का थोड़ा सा खुला हुआ आपको दिखाई पड़ रहा होगा। ये अगर कंप्लीट हो जाता है तो ये नेटिव को बहुत अच्छी सिक्स सेंस भी देता है। चलिए आगे बात करते हैं इनकी कुछ रेखाओं की। तो जैसे आप देख सकते हैं ये इनकी हार्ट लाइन है, कुछ इस तरह से चलती हुई, और इस रेखा में से एक ब्रांच इस तरफ और दूसरी ब्रांच इस तरफ चलती हुई। इस तरह के चिन्ह को हम ट्राइडेंट का साइन भी कहते हैं। जिन लोगों के हाथ में इस तरह का ट्राइडेंट का साइन बनता है ऐसे व्यक्ति काफी भाग्यशाली होते हैं और लाइफ में बहुत अच्छी तरक्की कर पाते हैं। लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति जिनके हाथ पर ट्राइडेंट का साइन हो या विष्णु सिंबल हो, गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश करे, तब लाइफ में बड़ी दिक्कतें भी आ सकती हैं। तो इसीलिए जिनके हाथ पर ऐसे ऑस्पिशियस चिन्ह होते हैं, उन्हें हमेशा यही सजेस्ट करता हूँ कि ईमानदारी से काम करते रहें, सही रास्ते पर चलते हुए काम करते रहें, तो आपकी लाइफ में बहुत अच्छी तरक्की आपको देखने को जरूर मिलेगी। ओवरऑल इनकी लाइन ऑफ हार्ट में कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन छोटी-छोटी ब्रांचेस ऐसी जिनकी वजह से कुछ इमोशनल सेटबैक्स इनको लाइफ में मिल सकते हैं। उन्हीं लोगों से सेटबैक नेटिव को कई बार मिलते हैं जिनके ऊपर बहुत ज्यादा ब्लाइंड ट्रस्ट हो। बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड की, यानी कि मस्तिष्क रेखा की। आप देख सकते हैं मस्तिष्क रेखा यहाँ पर बहुत अच्छी लंबाई में है, लगभग हथेली के दूसरे छोर तक पहुँचती हुई माइंड की लाइन एक शार्प माइंड की तरफ इशारा करती है। ऐसे व्यक्ति की मेमोरी बहुत अच्छी रहती है, ऐसे व्यक्ति काफी शार्प माइंडेड होते हैं, लेकिन बीच में यहाँ पर कुछ स्ट्रेस लाइंस का इस रेखा को काटना, यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ ऐसी स्ट्रेस लाइंस इनकी इस मस्तिष्क रेखा को क्रॉस कर रही हैं, जो यहाँ पर थोड़ा स्ट्रेस देती हुई नजर आ रही हैं लगभग मिडिल एज तक। लेकिन उसके बाद की अगर हम रेखा को देखें तो बहुत अच्छी रेखा है, तो थोड़ा स्ट्रेस रहेगा मिडिल एज तक, थोड़ी इंस्टेबिलिटी रह सकती है, लेकिन उसके बाद माइंड की स्टेबिलिटी काफी अच्छी होने वाली है। बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ की, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं लाइफ लाइन बिल्कुल बाहर की तरफ निकलकर सूर्य चंद्र माउंट की तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही है। आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ पर ड्रॉ कर कर, यहाँ से इनकी लाइफ लाइन कुछ इस तरह से चंद्र माउंट की तरफ निकलती हुई, तो यहाँ पर दर्शाती है कि ऐसे व्यक्ति लंबी दूरी की यात्राएँ करते हैं और फॉरेन ट्रैवल करने के साथ साथ फॉरेन में लंबा समय रहने की संभावनाएँ या परमानेंट सेटल होने की संभावनाएँ काफी ज्यादा बढ़ जाती हैं। और ये जो एक चिन्ह आपको नजर आएगा, फिश का सिंबल आपको इस एरिया के ऊपर बनता हुआ नजर आ रहा होगा। इस तरह का चिन्ह जिनके भी केतु एरिया के ऊपर बनता है, ऐसे व्यक्ति काफी भाग्यशाली होते हैं। इस तरह का चिन्ह होने से नेटिव को लंबी दूरी की यात्राएँ, फॉरेन ट्रेवल्स करने का मौका तो मिलता ही है, साथ ही साथ ऐसे नेटिव को इनहेरिटेड वेल्थ या अचानक धन लाभ होने की संभावनाएँ भी लाइफ में कई बार रहती हैं। ऐसे व्यक्ति को इंश्योरेंस का पैसा या पुश्तैनी जमीन जायदाद ऐसी चीजें मिलने की संभावनाएँ जो लाइफ में अचानक बदलाव ला दें, ऐसी चीजें नेटिव की लाइफ में रहती हैं और अचानक धन लाभ कई बार लाइफ में होने की संभावनाओं को बढ़ा देता है इस तरह का फिश का सिंबल। और ओवरऑल अगर हम इनकी लाइफ लाइन की बात करें तो काफी अच्छी लंबाई में लाइफ लाइन नजर आ रही है, लगभग 80 के आसपास की एज यहाँ पर रहने की संभावना यह रेखा दर्शा रही है। चंद्र माउंट की अगर बात करें तो चंद्र माउंट पर आपको ऐसी आड़ी रेखाएँ नजर आएँगी। इस तरह की रेखाओं का होना अच्छा नहीं माना जाता। ऐसी रेखाएँ थोड़ी एंग्जाइटी देती हैं और खास तौर पर ये जो रेखा आपको नजर आ रही है कि इनके शुक्र माउंट और चंद्र माउंट को कनेक्ट करती हुई, इसको हम विया लसिविया लाइन कहते हैं। इस तरह की रेखा होने से कई बार एडिक्शन या एलर्जी होने की संभावनाएँ भी बढ़ जाती हैं।
वीनस माउंट यहाँ पर हल्का सा वीक होता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर आप देखोगे ये शुक्र माउंट का एरिया है और यहाँ पर आपको बहुत सारी ऐसी बारीक रेखाएं नजर आएंगी जिन्हें हम वरी लाइंस का नाम देते हैं। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को लाइफ में वरीज, फैमिली की तरफ से मिलने वाली वरीज थोड़ा सा तंग करती हैं और परेशानियां देती हैं और कई बार मैरिड लाइफ में भी इंस्टेबिलिटी रहने की संभावनाएं इस तरह की रेखाएं शुक्र माउंट पर होने की वजह से रहती हैं। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है। तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।